हेलो स्टूडेंट, ये क्लास डीआरटी फ़र्स्ट ईयर के लिए है, जिसमें अपना सब्जेक्ट है रेडियोग्राफी फ़र्स्ट पोजिशनिंग, जिसमें अपना टॉपिक है अपर एक्सट्रीमिटीज़। इसमें अपर एक्सट्रीमिटीज़ में अपने हैंड के व्यूज़ चल रहे हैं, जिसको अपने आगे कंटिन्यू करते हैं। हैंड हैंड के व्यू अपन ने एपी सॉरी पीए लेटरल और ओब्लिक पढ़ लिए थे। हैंड का एक स्पेशल व्यू होता है बाल एंड कैच व्यू, जिसको अपने पोस्टीरियर ओब्लिक व्यू भी बोलते हैं। पोस्टीरियर ओब्लिक मतलब पोस्टीरियर साइड का अपने को ओब्लिक व्यू लेना है। पोस्टीरियर साइड का ओब्लिक व्यू लेना है तो कैसे लेंगे? हैंड की पोजीशन क्या रहेगी? अपनी पोस्टीरियर जो सरफेस है हैंड की वो फ़िल्म के टच में रहनी चाहिए, तभी अपना क्या पोस्टीरियर पार्ट का व्यू आएगा। इस प्रकार से व्यू का नाम देखो क्या है, बाल एंड कैच व्यू। अपने जिस प्रकार से बॉल को कैच करने की पोजीशन बनाते हैं उस प्रकार से पोजीशन बनाएँगे और व्यू किया जाएगा। इसके इंडिकेशन की बात करें तो देखो, to indicate fifth metacarpal and arthritis. Arthritis क्या होता है? इन्फ्लामेशन ऑफ बोन, यानी बोन में कोई भी इन्फ्लामेशन हो गया है या फिफ्थ मेटाकार्पल में कोई भी डिजीज़ वगैरह है, उन सबको चेक करने के लिए अपने व्यू किया जाता है। देखो पोस्टीरियर ऑब्लिक व्यू यानी पोस्टीरियर साइड की सरफेस कैसेट के टच में रहेगी ऑब्लिक व्यू, और दोनों हाथों को थोड़ा सा ऑब्लिक पोजीशन में रखेंगे। किस पोजीशन में रखेंगे? बॉल एंड कैच व्यू है तो बॉल कैच करने की जो पोजीशन होती है उस प्रकार से अपने हैंड को रखा जाता है। सेकंड पॉइंट है अपना कैसेट साइज। इसमें अपने कैसेट साइज क्या रहेगा? दस बारह का। बाकी जो हैंड के व्यू थे सिंगल हैंड का अपना आठ दस की कैसेट में भी हो जाता है, लेकिन अपने दोनों हाथों का व्यू लेना है तो इसमें अपने दस बारह की कैसेट यूज़ में लेते हैं।
फिर बात करते हैं अपने पोजीशन ऑफ पेशेंट। पेशेंट की पोजीशन इसमें क्या रहेगी? Patient sits beside the X-ray table on a stool. Patient X-ray table के पास में स्टूल पर बैठता है। Patient both hands placed in supine position on the cassette. Patient के जो दोनों हाथ है पेशेंट के, उनको अपने सुपाइन पोजीशन में कैसेट पर रखा जाता है। यानी अपने पेशेंट को एक्सरे टेबल के पास बैठा लिया और उसके दोनों हाथों को क्या है, कैसेट पर रख दिया। Both hand rotate internal 45 degree into the ball catching position. अब दोनों हाथों को क्या है, इंटरनली रोटेट करेंगे। इंटरनली रोटेट किस प्रकार किया जाएगा? जैसे अपने सुपाइन पोजीशन में हैंड है तो अपनी जो लिटिल फिंगर है वो तो कैसेट के टच में रहेगी और जो अपना थंब है वो अप आएगा, यानी ऊपर आएगा धीरे धीरे, और अपने हाथ इंटरनली मतलब अंदर के साइड रोटेट होंगे। तो अपने 45 डिग्री तक रोटेट किया जाता है, जिससे अपनी कौन सी पोजीशन बन जाएगी हैंड की, बॉल को catching position. All the finger extend but nearly to the ensure that they remain contact with the cassette. अपने ये सभी फिंगर को क्या एक्सटेंड रखते हैं और ये श्योर कर लेते हैं कि सब जो अपनी फिल्म है उसके अंदर अपनी सभी अंगुलियां आनी चाहिए और कैसेट के टच में जो छोटी अंगुली है वो कैसेट के टच में रहनी चाहिए, क्योंकि अपने किसका व्यू लेते हैं ये फिफ्थ मेटाकार्पल का। नेक्स्ट अपने बात करते हैं पोजीशन ऑफ कैसेट। कैसेट की पोजीशन क्या रहेगी? The cassette is placed on the X-ray table and under the hand. Cassette को अपने एक्सरे टेबल के ऊपर और अपने दोनों हाथों के नीचे रखेंगे, यानी दोनों हाथों के नीचे रखेंगे। इसका मतलब ये है कि इस प्रकार रखते हैं कि उसमें अपने दोनों हाथ फिल्म में इंक्लूड होने चाहिए। सेंटरिंग, सेंटरिंग कहाँ की जाएगी अपनी? Central rest should be midway between the hand at right angle to the film. जो अपन ने बोथ हैंड का पीए व्यू किया था उसमें सेंटरिंग कहाँ की थी? दोनों हाथों के बीच में। जैसे अपने बोथ का व्यू करते हैं, दोनों का एक साथ व्यू करते हैं तो दोनों के बीच में सेंटरिंग की जाती है। इसी प्रकार से जब अपने हैंड का एपी व्यू ले रहे हैं, बोथ हैंड एपी व्यू हो गया, बॉल एंड कैच पोजीशन वाला, जिसमें पोस्टीरियर ओब्लिक मतलब पोस्टीरियर साइड की इमेज अपने पास आएगी। पोस्टीरियर साइड की इमेज आएगी तो पोस्टीरियर साइड के सेट के टच में रहती है, इसलिए ये अपना कौन सा व्यू हुआ, एपी व्यू। तो एपी व्यू में सेंटरिंग कहाँ होगी? दोनों हाथों के बिल्कुल बीच में, और जो अपना लंबवत एंगल रहता है उसी से अपनी सेंटरिंग की जाएगी।
ये देखो अपने को इस इमेज में दिखा रखा है, कैसेट रखी हुई है, कैसेट पे पेशेंट के दोनों हाथ रखे हुए हैं, जिसमें दोनों हाथ सुपाइन पोजीशन में रखने के बाद पेशेंट ने क्या किया, यानी एपी पोजीशन में रखने के बाद दोनों हाथों को थोड़ा थोड़ा इंटरनली रोटेट करना स्टार्ट किया, यानी लगभग 45 डिग्री तक इंटरनली रोटेट किया जाता है, जिससे बॉल कैचिंग पोजीशन पेशेंट के हैंड की हो जाती है। इसमें देखो ऐसा लग रहा है जैसे बॉल को कैच करने के लिए पेशेंट तैयार है। इस प्रकार से हैंड का पोस्टीरियर ओब्लिक व्यू किया जाता है, जिसमें बॉल कैचिंग व्यू में इस प्रकार की पोजीशन लगाई जाती है। और इसके सेंटरिंग की बात करें तो सेंटरिंग कहाँ होगी, दोनों हाथों के मिडवे यानी बिल्कुल बीच में सेंटरिंग की जाती है। उसके बाद अपने बात करते हैं रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की। इसमें रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस क्या रहेगा, all the phalanges including soft tissue and carpal and metacarpal are clearly seen. अपने को हाथ की सभी फ्लेंजेस, उनके soft tissues, carpal bone, metacarpal bone सारी अपने को क्लियरली विजिबल होती है। Digital end of radius and ulna clearly seen. Radius और अल्ना का डिजिटल एंड यानी कि जो लास्ट का सिरा है वो भी अपने को क्लियरली सीन हो जाता है। यहाँ अपने एक्सपोजर की बात करें तो एक्सपोजर अपना रहता है, डिस्टेंस रहेगी 90 से 100 सेंटीमीटर, केवी रहेगा अपना 45 से 50 और एमएस रखेंगे अपने 4 से 6 और ग्रिड का यूज़ अपने नहीं करेंगे। देखो ये अपने को बॉल एंड कैच व्यू की पोजीशन हैंड की जो रेडियोलॉजिकल इमेज होती है वो दिखा रखी है। मैंने आपको पोजीशन दिखाई थी, दोनों हाथों की कैच वाली पोजीशन रहती है, जिसमें जो फिफ्थ मेटाकार्पल वो कैसेट के टच में रहती है और थंब वो हल्का सा ऊपर रहता है। एक्सपोजर अपने कम रखते हैं तो इसमें क्या सॉफ्ट टिश्यू भी सीन हो जाते हैं। तो इस इमेज में अपने को देखो लेफ्ट हैंड और राइट हैंड दोनों का निशान लगाया हुआ है और दोनों हाथ की सभी फ्लेंजेस, कार्पल्स और मेटाकार्पल्स विद सॉफ्ट टिश्यू अपने को सीन हो रही है।
उसके बाद अपना व्यू आता है थंब का। ये अपने हैंड के व्यू कंप्लीट हो गए, जिसमें अपने हैंड का स्पेशल व्यू पढ़ लिया, पीए हैंड, बोथ व्यू और बॉल एंड कैच व्यू। आज अपने थंब का व्यू स्टार्ट करते हैं। तो थंब का सबसे पहले अपने बात करते हैं एपी व्यू की। एपी व्यू किस लिए किया जाता है, इंडिकेशन क्या रहेगा इसका? Fracture and dislocation of thumb. Thumb में कोई भी फ्रैक्चर हो गया है या बोन का जॉइंट है तो डिसलोकेशन भी हो सकता है, या कोई डिसलोकेशन हो गया है तो उसको देखने के लिए अपने व्यू किया जाता है। इसमें अपना कैसेट साइज रहेगा आठ दस, क्योंकि अपने को ओनली थंब का व्यू लेना है तो अपने आठ दस के कैसेट में इसको आराम से ले सकते हैं। पोजीशन ऑफ पेशेंट, पेशेंट की पोजीशन की बात करें तो पेशेंट की पोजीशन किस प्रकार रहेगी? The patient sits on a stool near the x-ray table. Patient को एक्सरे टेबल के पास एक स्टूल पर बैठाया जाता है। The affected thumb should be rest on the cassette. जो अपना अफेक्टेड थंब होता है उसको अपने कैसेट पे रखा जाता है, यानी जो अफेक्टेड पार्ट है उसको अपने कैसेट पे रख लेंगे। The elbow is straight and posterior surface of thumb on the film. अब अपने क्या करेंगे, एल्बो को स्ट्रेट करेंगे और हैंड को रोटेट करके जो अपना थंब का पोस्टीरियर सरफेस है वो कैसेट के टच में कर लेंगे। The sand bag is put over the elbow. अब अपने एल्बो पे क्या है, सैंड बैग रख देंगे ताकि पेशेंट का हाथ एक जगह इमोबिलाइज हो जाए, हिले नहीं। नेक्स्ट अपने बात करते हैं पोजीशन ऑफ कैसेट। कैसेट की पोजीशन क्या रहेगी अपने इसमें? The cassette is placed under the affected thumb. Cassette को अपने जो अफेक्टेड थंब होता है उसके नीचे रखा जाएगा। सेंटरिंग, सेंटरिंग कहाँ की जाएगी अपनी? ओनली अपने थंब का व्यू कर रहे हैं तो थंब पे ही सेंटरिंग करेंगे। तो देखो, central ray over the first metacarpophalangeal joint at right angle to the film. Centering कहाँ की जाएगी अपनी? जो फर्स्ट मेटाकार्पोफ्लेंजियस जॉइंट है, यानी मेटाकार्पल और फ्लेंजियस के बीच का जो जॉइंट है उसको अपने क्या बोलते हैं? मेटाकार्पोफ्लेंजियस जॉइंट। उस पर अपने सेंटरिंग की जाएगी। Collimation should be used during exposure. जब अपने एक्सपोजर कर रहे हैं यानी सेंटरिंग के टाइम अपने क्या करेंगे, कोलिमेशन का यूज करेंगे और उस सेंटरिंग को क्या है बिल्कुल थंब पे रख देंगे ताकि जो उसकी साइज और शेप है वो थंब पे फिक्स हो जाए और बाकी हैंड को अपने एक्सरे एक्सपोजर ना लगे। देखो इस इमेज में अपने को हैंड की पोजीशन दिखा रखी है कि हाथ को पेशेंट किस प्रकार से घुमा के टेबल पर रखता है और थंब की पोस्टीरियर सरफेस कैसेट के टच में रखती है और सेंटरिंग अपनी फर्स्ट मेटाकार्पोफ्लेंजियस जॉइंट पे की जाती है। उसके बाद अपने बात करते हैं रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की। इसमें रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस क्या रहेगा? The first metacarpals and two phalanges are clearly seen without any superimposing. अपने को ओनली थंब का व्यू किया तो इसमें क्या होगा, फर्स्ट मेटाकार्पल और इसके आगे की टू फ्लेंजेस अपने को किसी के द्वारा भी सुपरइम्पोज हुए बिना क्लियरली सीन हो जाती है। एक्सपोजर की बात करें तो एक्सपोजर अपना रहेगा, डिस्टेंस रहेगी 90 से 100 सेंटीमीटर, केवी रहेगा अपना 45 से 50, अमेस रहेगा बिल्कुल अपना ओनली एक ही बोन है तो 2 से 4, और ग्रिड का यूज़ अपने नहीं करेंगे। देखो इस इमेज में मैं अपने को साथ साथ में भी रेडियोलॉजिकल इमेज भी दिखा रखी है, जिसके अंदर अपने को फर्स्ट मेटाकार्पल और आगे के दो फ्लेंजेस और साथ में मेटाकार्पोफ्लेंजियस जॉइंट, ये सभी अपने को क्लियरली सीन हो रहे हैं और इनको कोई भी दूसरी बोन सुपरइम्पोज नहीं कर रही है। ये अपना हैंड का बॉल एंड कैच व्यू और थंब का एपी व्यू कंप्लीट होता है।
इसमें अपने को जब पेशेंट हैंड के व्यूज़ वगैरह करवाने आते हैं तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उनके हैंड में कोई भी मेटेलिक ऑब्जेक्ट नहीं होना चाहिए। अगर मेटेलिक ऑब्जेक्ट है तो उसको अपने निकलवा देते हैं ताकि उससे इमेज अपनी क्लियर आए। आगे एक इमेज दिखा रखी है जिसके अंदर क्या है, पेशेंट के हैंड में एक रिंग पहनी हुई है जिसकी इमेज अपने रेडियोलॉजिकल इमेज में आ रखी है। तो अपने एक्सरे करने से पहले ये ध्यान रखना चाहिए कि जिस प्रकार अपने पेशेंट के हैंड का एक्सरे कर रहे हैं तो उसमें कोई भी मेटेलिक ऑब्जेक्ट है तो उसको अपने रिमूव करवा दिया जाता है। इसमें आपको आगे दो तीन इमेज और दिखाई गई है, उनको अच्छी तरह देखें और समझें। Thank you.